Delight IAS में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज इस वीडियो में हम क्लास इलेवेंथ में पॉलिटिकल साइंस के पार्ट टू के chapter_8 धर्मनिरपेक्षता सेकुलरिज्म के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे? इसमें हम धर्मनिरपेक्षता, वर्चस्ववाद, धार्मिक स्वतंत्रता, सांप्रदायिकता और इनसे जुड़ी हुई जितनी भी चीज़ें हैं उन सभी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। और इसके साथ साथ हम ये देखेंगे कि हमारे देश में किस तरीके से विभिन्न समुदायों, संस्कृतियों के लोग एक साथ रहते हैं और लोकतांत्रिक राज्य कैसे उनके साथ समानता की, के तरीके पेश आता है, ठीक है। और ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि धर्मनिरपेक्षता की अवधारणा क्या है, भारत में धर्मनिरपेक्षता का विचार किस तरीके से आया। देखिए, सेकुलरिज्म एक बहुत बड़ा मुद्दा है और एक बहुत ज्वलंत मुद्दा उठता रहता है, ठीक है। इससे जुड़े हुए सवाल भी आपको बहुत बार, अ, सवाल देखने को मिलते हैं। जीएस के पेपर में इनडायरेक्ट, डायरेक्टली आपको बहुत सवाल देखने को मिलते हैं और इससे जुड़े हुए सवाल ऐसे में भी देखने को मिलते हैं जब आपको उन चीज़ों के बारे में विचार के बारे में पूछते हैं या आपसे उन चीज़ों के बारे में क्या आप राय रखते हैं उन चीज़ों के बारे में पूछते हैं, ठीक है। हम ये देखेंगे कि धर्म, धर्म क्या है। धर्म लोगों का व्यक्तिगत जीवन है, जीवन पे आधारित है, लेकिन उसके बाद भी यह सामाजिक जीवन पे किस तरीके से ये प्रभाव डालता है, धर्मनिरपेक्षता किस तरीके से है, भारत में न-, धर्मनिरपेक्षता के क्या चिन्ह हैं, किस तरीके से दिखाया गया है, ठीक है। और अल्पसंख्यकों के साथ किस तरीके का व्यवहार होता है। धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक देश में, भारत जैसे लोकतांत्रिक समाज में धर्मनिरपेक्षता का महत्व बहुत है, ठीक है। तो हम भारतीय धर्मनिरपेक्षता की विशिष्टता के बारे में जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। और ये भी देखेंगे कि धर्मनिरपेक्षता सिर्फ एक तरीके की नहीं होती, कई प्रकार की होती है और उनसे क्या प्रभाव पड़ता है, हम इन सब चीज़ों के बारे में जानने का प्रयास करेंगे, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। सबसे पहले हम देखते हैं अपने आज के प्रश्न को। आज का प्रश्न है कि किस संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया है? 42, 44, 50 या 61? इसका उत्तर मैं आपको वीडियो खत्म होने पर बताऊंगी। हम बढ़ते हैं अपने चैप्टर की तरफ। धर्मनिरपेक्षता के जाने से पहले सबसे पहले हम जानते हैं धर्म क्या होता है, ठीक है। धर्म क्या है? धर्म शब्द की जो उप-, उत्पत्ति है वो हुई है वह संस्कृत से हुई है। संस्कृत जो सभी भाषाओं की जननी है उससे धर्म की उत्पत्ति हुई है, जिसका है, जिसका जो अर्थ होता है वह होता है मूल सिद्धांत के साथ, ठीक है, सभी का कल्याण करना। धर्म मतलब एक तरीके से एक रास्ता होता है। धर्म से आपको कैसे बताऊं कि भगवान की पूजा पाठ करना या जो बाकी लोगों के धर्म जो सिर्फ पूजा पाठ या जो वैसी क्रियाएं करते हैं सिर्फ वो धर्म नहीं होता है, ठीक है। अपने साथ अपने जो ध-, कुछ चीज़ों के सिद्धांत दिए हुए हैं, अपना कार्य सही से करना और इसके साथ साथ दूसरों का कल्याण करना, अपने से पहले दूसरों के कल्याण के बारे में जिसमें सोचते हैं वह धर्म होता है, ठीक है। फिर हम देखते हैं कि धर्मनिरपेक्षता क्या है। धर्मनिरपेक्षता क्या है? बिना किसी भेदभाव के सभी धर्मों को अपनाना, सभी धर्म, सभी धर्मों को अपना मानने, प्रचार करने की स्वतंत्रता, जबकि राज्य में धर्म को लेकर कोई भेदभाव ना हो। अर्थात इसका ये मतलब होता है कि धर्मनिरपेक्षता में किसी भी प्रकार के धर्मों के साथ कोई विभेद ना हो, किसी भी धर्म को ज़्यादा आप एक तरीके से बढ़ोतरी ना दी जाए और किसी को भी इस तरीके से व्यवहार ना किया जाए कि एक को कमतर महसूस हो, ठीक है, किसी भी प्रकार का कोई विभेद नहीं होना चाहिए, ठीक है। धर्मनिरपेक्षता एक सर्वप्रथम और सर्वप्रमुख सिद्धांत है, ठीक है। यह इसमें हम ये देखते हैं कि धर्मनिरपेक्षता इतना महत्वपूर्ण है, इसके इससे हमारे समाज की जो एक जो समाज की जो स्थिति है ना, हमारे भारत के एक बहुत बड़ी सामाजिक स्थिति के बारे में यह बताता है, ठीक है। सभी धर्मों को अपना, सभी धर्मों के लोगों को अपना धर्म मानने व प्रचार करने की जो स्वतंत्रता होती है, किसी भी प्रकार के धर्म का आपके ऊपर फोर्सफुली फो ना किया जाए किसी, उसे हम धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। अब हम देखते हैं कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता क्या है। देखिए, भारतीय संविधान में यह कहा गया है कि भारतीय राज्य धर्मनिरपेक्ष रहेगा। धर्मनिरपेक्षता जैसे मैंने आपको बताया कि सभी धर्मों के लिए समान सम्मान को संदर्भित करता है, अर्थात राज्य किसी भी धर्म को स्वीकार नहीं करता है और सभी धर्मों के साथ बराबर का व्यवहार करता है। भारत है वह विभिन्नताओं का देश है। लोकतंत्र को बनाने के लिए सभी को समान अवसर प्रदान करने का कार्य कठिन है, इसलिए भारतीय संविधान के बयालीसवें संशोधन में पंथ निरपेक्षता शब्द को जोड़ा गया है। संविधान के घोषणा पत्र में धार्मिक वर्चस्ववाद का विरोध किया गया है, धर्म के अंदर छिपे वर्चस्व का विरोध किया गया है और इसके साथ साथ विभिन्न धर्मों के बीच और उनके अंदर समानता के को बढ़ावा देने की घोषणा की है। जो भारत का धर्मनिरपेक्ष है वह समानता पे आधारित है। यहाँ पर किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म के आधार पर किसी भी प्रकार का विभेद नहीं किया जाता है। अच्छा, हमें यहाँ पर धर्मों के बीच वर्चस्ववाद की भी चीज़ें देखने को मिलती हैं। देखिए, हर भारतीय नागरिक को देश के अंदर किसी भी भाग में आज़ादी और प्रतिष्ठा के साथ रहने का अधिकार है, ये हमारा मूल अधिकार है। फिर भी हम बहुत बार देखते हैं कि कई बार बहुत भेदभाव के उदाहरण देखे जा सकते हैं, धर्मों के बीच में वर्चस्ववाद होता है, ठीक है। क्योंकि ऐसा क्यों होता है? क्योंकि देखिए, श्रेष्ठता की जो भावना है ना कि सामने वाले व्यक्ति को निम्न समझना और खुद को उच्च समझना, इस स्थिति में हम देखते हैं कि हमें धर्मों के बीच में काफ़ी भेदभाव देखने को मिलता है और लड़ाईपूर्ण भी अधिकार हमें कई बार देखने को मिलते हैं। देखिए, कई बार दंगे भी भड़के हैं इस वजह से। जैसे हमारे सामने एग्जाम्पल है कि कश्मीर में जैसे कश्मीर पंडितों के साथ जो भेदभाव हुआ है, 2002 में मुसलमानों के साथ जो जो विद्रोह हुआ था या जो मुसलमानों के ऊपर दंगा किया गया था, इस वजह से वे वो लोग अपना स्थान छोड़ के चले गए। जैसे कश्मीर पंडितों के साथ उनको निकाल दिया गया उनके कश्मीर से, ठीक है। और उसके बाद हम देखते हैं कि 1984 में जो सिख दंगे हुए थे, यह सब ये जो अग, आ, मतलब गिने चुने हैं, आपको ऐसे बहुत सारे भारत के इतिहास में, लोकतंत्र में ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी जब भारत में दंगों की स्थिति बहुत बुरी आई है, ठीक है। और इस वजह से हम यह देखेंगे कि भारत में कई बार लोकतंत्र कमज़ोर पड़ता हुआ दिखता है और एक धर्म का वर्चस्व ज़्यादा देखने को हमें मिलता है। ये हुआ धर्मों के बीच का वर्चस्ववाद। अब हमें धर्मों के अंदर भी वर्चस्ववाद देखने को मिलता है, ठीक है। हम बहुत बार ऐसी स्थिति देखेंगे कि धर्म जिसमें लोगों की बुनियादी ज़रूरतें तो पूरी होती हैं, जो वह खुशहाल और संतुष्ट जीवन के लिए, लेकिन धर्मों में जो कई बार ऐसी चीज़ें होती हैं, ऐसी समस्याएँ होती हैं जिसकी वजह से बहुत बार लोगों को कई प्रकार की समस्याओं का भी सामना करना पड़ता है। जिस प्रकार से कई प्रकार की जो रूढ़िवादी स्थितियाँ होती हैं उसमें हम देखते हैं कि वो स्थितियों से धर्म में काफ़ी ज़्यादा भेदभाव किया जाता है। और यह दूसरे धर्म में नहीं, हम अपने धर्म में एक धर्म के दो लोगों के बीच में भी भेदभाव देखने को मिलता है, ठीक है। जैसे कि हम देखते हैं कि दलितों या महिलाओं के साथ बहुत बार ऐसी स्थिति आती है जब उन्हें मंदिरों में प्रवेश से रोका जाता है, ठीक है। और कहीं कहीं हिंदू महिलाओं का भी मंदिर में प्रवेश वर्जित है, ठीक है। और यह जो धर्म होता है वह एक संगठन के तौर पर बदलता है और एक संगठन के तौर पर यह जो रूढ़िवादी हिस्सा है इसका, वह बहुत बार इतना हावी हो जाता है कि लोगों को अपने जो अधिकार है उससे पीछे हटना पड़ता है, ठीक है। और दूसरा सुस्पष्ट यानी कि धर्म के अंदर जो वर्चस्व है उसमें हम यह देखते हैं कि यह धर्मनिरपेक्षता को न केवल अंदर से बल्कि अब बाहर से भी हमें कई बार चुनौती देखने को मिलती है। इसके अलावा जब हम दूसरे धर्म की बात करेंगे तो हम देखते हैं कि महिलाओं का मस्जिद में जाना कई प्रकार से वर्जित किया जाता है। तो इस तरीके की स्थिति हमें अपने धर्म के अंदर भी देखने को मिलती है, जहाँ पे विभेद दूसरे धर्म के साथ नहीं है, आपस में धर्म एक ही धर्म के लोगों के बीच में भी देखने को मिलता ही है। अब हम जानते हैं धर्मनिरपेक्ष राज क्या होता है, ठीक है। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है, उसके बाद फिर बताती हूँ कि वह राज्य जहाँ सरकार की तरफ से किसी भी धर्म को कानूनी मान्यता ना दी गई हो, ठीक है। सर्वधर्म समभाव की अवधारणा को महत्व दिया गया हो, धार्मिक समूह के वर्चस्व को रोकना, धार्मिक संस्थाओं और राज्य सत्ता की संस्थाओं के बीच में स्पष्ट अंतर हुआ है ताकि शांति, स्वतंत्रता और समानता स्थापित हो सके, ठीक है। किसी भी प्रकार के धार्मिक गठजोड़ से परहेज किया जाता है। इस लक्ष्यों को के प्रति हमें प्रतिबद्ध होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? तभी हमें अपने समाज में, अपने देश में शांति, धार्मिक स्वतंत्रता, धार्मिक उत्पीड़न, भेदभाव और वर्जनाओं से आज़ादी मिलती है, ठीक है। जब हम इस तरीके की स्थिति देखते हैं तभी हम देखते हैं कि भारत की स्थिति अच्छी बनी रहेगी और लोकतंत्र मजबूत रहेगा। देखिए, धर्मनिरपेक्ष राज्य की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? भारत के रूप में धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में भारत की जो विशेषताएं वह यह है कि सभी धर्मों में एक समानता हो, कानून द्वारा किसी धर्म का पक्षपात नहीं होना चाहिए, सभी लोगों को धर्म को अपने धर्म के पालन करने की और प्रचार और प्रसार की आज़ादी होनी चाहिए और किसी भी धर्म को राजकीय धर्म घोषित नहीं किया जाना चाहिए, ठीक है। ये धर्मनिरपेक्ष राज्य की विशेषता है और हम देखते हैं कि हमें अपने भारत में ये सारी विशेषताएं देखने को मिलती हैं।
अब आता है धर्मनिरपेक्षता का यूरोपीय मॉडल, यानी कि अमेरिकी मॉडल। देखिए, हम देखते हैं कि धर्म के राज्य सत्ता के संबंध विच्छेद को पारस्परिक निषेध के रूप में समझा जाता है। वहाँ पे राज्य सत्ता धर्म के मामले में और धर्म पॉलिटिक्स में हस्तक्षेप नहीं करती है, ठीक है। ये संकल्पना स्वतंत्रता और समानता की व्यक्तिगत ढंग से व्याख्या करती है और इसमें धर्मनिरपेक्षता में राज्य समर्थित धार्मिक सुधारों के लिए कोई जगह नहीं है, किसी भी प्रकार के धर्म को इंटरटेन नहीं किया जाता है, ठीक है। फिर हम देखते हैं धर्मनिरपेक्षता का जो भारतीय मॉडल है उसमें क्या है। देखिए, भारतीय धर्मनिरपेक्षता केवल धर्म और राज्य के बीच के संबंध पर बल नहीं देता है, अल्पसंख्यकों तथा सभी व्यक्तियों को अपना धर्म अपनाने की आज़ादी है। भारतीय राज्य धार्मिक अत्याचार का विरोध करता है, करने हेतु धर्म के साथ निषेधात्मक संबंध बनाता है, ठीक है। भारतीय संविधान ने अल्पसंख्यकों को अपनी समस्याएँ खोजने का अधिकार दिया है और राज्य सत्ता के द्वारा हमें कई बार इनको सहायता भी मिलती देखते हैं। इसके बाद हम ये भी देखेंगे कि मौलिक अधिकारों में धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, शिक्षा व संस्कृति का अधिकार है, जो सभी धर्मों के लिए समान है। अब हम देखते हैं पश्चिमी मॉडल और धर्मनिरपेक्षता के बीच में किस प्रकार का विभेद है। देखिए, पश्चिमी मॉडल आप जैसे सामने देख सकते हैं कि पश्चिमी मॉडल में एक ऐसी व्यवस्था है जहाँ पर धर्म और राज्यों के बीच में किसी भी प्रकार का विभेद नहीं होता है, ठीक है। धर्मनिरपेक्ष राज्य में यहाँ पे जो पादरियों द्वारा चलाया जाता है और ना ही इनकी कोई सरकारी स्थापित धर्म संस्थान होता है, ठीक है। यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि धर्मनिरपेक्षता में व्यक्ति की धर्म की बाहरी अभिव्यक्ति या उसके प्रदर्शन में विश्वास नहीं रखते हैं। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि पश्चिम समाज में कानून है वह धार्मिक सिद्धांतों से अलग होता है। और भारत में हमने कई बार देखा है कि कानून कई धार्मिक सिद्धांतों को समायोजित करने का प्रयास करता है जो विभिन्न धर्मों के अनुयायियों द्वारा पालन किया जाता है, ठीक है। और भारतीय समाज में धर्मनिरपेक्षता का अर्थ यह है कि धर्मों का समान व्यवहार किया जाएगा, ठीक है, और इनके अनुयायियों के बीच किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं होगा। भारत में राज्य सभी धार्मिक अल्पसंख्यकों को अपने शैक्षणिक संस्था स्थापित करने और उनको बनाए रखने का अधिकार देता है और राज्य से इन्हें सहायता भी प्राप्त होती है, ठीक है। भारत में देखिए राज्य धर्म में हस्तक्षेप कर सकता है, लेकिन उसकी बुराइयों को दूर करने के लिए। ऐसा नहीं होगा कि हाँ, किसी किसी विशेष धर्म में हस्तक्षेप किया जाएगा, लेकिन अगर हमें कई बार ऐसी स्थिति देखने को मिलती है तब हम देखते हैं कि भारत के राज्य ने वहाँ पर हस्तक्षेप किया है। और हम देखते हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, हमारे मौलिक स्वतंत्रता में, मौलिक अधिकारों में हमें धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार मिला हुआ है। यह अनुच्छेद 24 से लेकर 28 तक है, ठीक है। इसमें हम अनुच्छेद 25 में देखेंगे यह भारत में रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति को किसी भी धर्म को मान सकता है, विश्वास कर सकता है और उसका प्रचार प्रसार कर सकता है। अनुच्छेद 26 है, धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता की व्यवस्था की गई है। अनुच्छेद सत्ताईस में किसी भी व्यक्ति को ऐसा कर देने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता जो किसी धर्म को बढ़ाने में काम आ सके। अनुच्छेद अट्ठाईस में हम यह देखा गया कि सभी सरकारी शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा पर रोक लगाई है। किसी भी धार्मिक, देखिए आप अगर किसी धर्म, कोई धार्मिक संस्थान अपने शुरू करते हैं तो आप वहाँ पर अपनी धार्मिक शिक्षा दे सकते हैं, ठीक है। लेकिन कोई स्कूल है, सरकारी स्कूल है, वहाँ पे आप किसी भी स्पेशल प्रकार की धार्मिक शिक्षाएँ नहीं दे सकते हैं। अब हम देखते हैं कि भारतीय धर्मनिरपेक्षता की आलोचना की जाती है। क्यों आलोचना की जाती है? देखिए, भारतीय धर्मनिरपेक्षता में कई ऐसे बिंदु हैं जहाँ पर हमें बहुत बार आलोचना देखने को मिलती है, जिसके आधार पे कई बार ऐसा कहा जाता है कि ये जो चीज़ है ये सही नहीं है या इसका जो जो इसका इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है वह सही नहीं है, ठीक है। तो धर्म विरोधी के अनुसार धर्मनिरपेक्षता धर्म विरोधी है तथा धार्मिक पहचान के लिए खतरा पैदा करती है और ये पश्चिम जो समाज है उनसे लिया गया है। अल्पसंख्यक अधिकारों की पैरवी करती है, ठीक है। कई बार हम ये देखते हैं कि अल्पसंख्यकवाद का आरोप मढ़ा जाता है, वोट बैंक की राजनीति को बढ़ावा देती है। इसके साथ साथ यह कई बार हस्तक्षेपकारी हो जाती है क्योंकि यह भारतीय राज्य सत्ता को धार्मिक सुधार की इजाज़त है। तो कई बार हम ऐसा देखते हैं कि धर्म राज्यों का हस्तक्षेप भी हमें देखने को मिलता है। इसके साथ साथ हम कई बार देखेंगे कि अल्पसंख्यकों के लेके मन में जो भेद होता है और जो बहुसंख्यक और उन अल्पसंख्यकों के बीच में हमें इस प्रकार से कई बार भेदभाव भी देखने को मिल जाता है। अब आती है असंभव परियोजना। धर्मनिरपेक्षता की जो नीति है ना, वह बहुत कुछ करना चाहती है, लेकिन ये जो परियोजना है ये सच्चाई से बहुत बार दूर हो जाती है क्योंकि यह असंभव स्थिति बना देती है। अनेक अनेक आलोचनाओं के बाद भी भारत की जो धर्म धर्मनिरपेक्षता की नीति है वह भविष्य की दुनिया का प्रतिबिंब प्रस्तुत करती है। भारत में अनेक महान प्रयोग किए गए हैं जिसे पूरा विश्व बहुत आराम से देखता है। यूरोप, अमेरिका और महत्वपूर्ण के कई देश धार्मिक स्वतंत्रता की आ, के लिए और धार्मिक संस्कृति की विविधता के लिए भारत की ओर देखते हैं। देखिए, जो जिस प्रकार की भारत की स्थिति है, ठीक है, भारत में सब बहुत प्रकार के धर्म के लोग एक साथ रहते हैं और सबको धार्मिक स्वतंत्रता और समानता मिली हुई है। इस प्रकार की स्थिति के लिए हमारा देश एक रोल मॉडल के रूप में उभरा हुआ है, जिसको कई बार बाहर के लोग बहुत ही गर्व से देखते हैं और उनसे इंस्पायर होने की कोशिश करते हैं। अब हम देखते हैं कि सांप्रदायिकता क्या है। देखिए, सांप्रदायिकता अभी तक हमने पढ़ा कि धर्मनिरपेक्षता, अब सांप्रदायिकता और धर्मनिरपेक्षता एक तरीके से एक दूसरे से जुड़ी हुई है, ठीक है। सांप्रदायिकता का अर्थ है एक धर्म, अपने धर्म को अधिक महत्व देना और दूसरे धर्म को हीन समझना। जब यह स्थिति पैदा आ जाती है ना, तब हम देखते हैं कि कई बार दंगे होते हैं, कई बार झगड़े फसाद होते हैं और इस स्थिति में एक स, एक समूह को दूसरे समूह पर विश्वास नहीं रह जाता। देखिए, लोकतंत्र की जो परिभाषा है या जो लोकतंत्र की स्थापना की गई है ना, वो विश्वास पे है। जब हम इतने बड़े समाज में रहते हैं तो एक समूह को दूसरे समूह पे, एक धर्म के लोगों को दूसरे धर्म के लोगों में विश्वास रखना बहुत ज़रूरी है। ऐसा और ये तभी हो सकता है जब कोई किसी को हीन ना समझे, बराबर का समझे। लेकिन जब ऐसी स्थितियाँ पैदी हो, पैदा हो जाती हैं या बहुत बार कई ऐसे विवाद उठ जाते हैं जिसकी वजह से एक धर्म के मन में दूसरे धर्म के लिए गलत भावनाएँ या बुरी भावनाएँ आ जाती हैं, ठीक है, और लोग असुरक्षा की भावना से भी ग्रसित हो जाते हैं। जब यह स्थिति पैदा होती है तब उसे हम सांप्रदायिकता की स्थिति कहते हैं। अब हम देखते हैं कि सांप्रदायिकता को रोकने के उपाय क्या हैं। देखिए, भेदभाव करने वाले जो राजनीतिक दल है उनकी मान्यता को समाप्त कर देना चाहिए। देखिए, सबसे जो बड़ा पॉइंट है वह यही है। पॉलिटिक्स बहुत बार बहुत गलत कदम उठाती है। बहुत सारे जो राजनीतिक दल हैं वो कई बार ऐसे शब्द कह देते हैं या ऐसे स्टेटमेंट दे देते हैं जिनसे उनको कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन जो आम जनता है वह काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है। ऐसे अधिकारियों को भी दंडित करना चाहिए जो जिन्होंने इनके लिए कुछ किया नहीं है। शिक्षा सामग्री में बदलाव की ज़रूरत है। बहुत बार हम देखेंगे कि हमारी जो शिक्षा सामग्री यूज़ होती है उसमें कई बार ऐसी चीज़ें का प्रयोग किया जाता है जो बाद में लोगों के मन में इम्पैक्ट डालती है। और भेदभाव वाले समाचारों पर रोक लगना चाहिए। मीडिया मीडिया एक बहुत बड़ा स्रोत है न्यूज़ का, और आपको कह सकते हैं एक तरीके से लोगों के पास इन्फॉर्मेशन जाने का। तो अगर आपके पास आज हम देख रहे हैं जिस समय जो हमारी सोसाइटी, हमारा इंडिया इस समय जो सबसे ज़्यादा फेस कर रहा है वो फेक न्यूज़ का। बहुत बार हमें ऐसी फेक न्यूज़ सुनने को मिलती है जिससे लोग घबरा जाते हैं या लोगों के मन में डर पैदा हो जाता है, और यह सबसे बड़ा कारण है लोगों के बीच में विभेद या लोगों के बीच में असुरक्षा की भावना को उठाने का, ठीक है। तो इन चीज़ों पर रोक लगनी चाहिए और ऐसे समाचारों पे भी रोक लगनी चाहिए। तो यह बहुत ज़रूरी है कि सांप्रदायिकता को रोकने के लिए इन कदमों का उपयोग किया जाए ताकि हमारे देश का जो माहौल है वो शांत बना रहे और बहुत शांति से हम अपना लोकतंत्र चला सकें। तो आज हम आते हैं अपने प्रश्न की तरफ। तो प्रश्न क्या था, किसी किस संशोधन द्वारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया है? तो इसका उत्तर है 42वां संशोधन। इसमें पंथ निरपेक्ष शब्द को प्रस्तावना में जोड़ा गया था। यह मूल रूप से यह शब्द प्रस्तावना में नहीं था। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं और फ्री पीडीएफ के लिए हमारे Telegram Group को ज्वाइन करें। Thank you so much.